प्रतेक कर्मियों के लिए जिनकी नियुक्ती 2004 के बाद हुई है यह काला ध्याय के रूप में सावित हुआ है हमारी पुरानी प्रेंसन योजना सिष्टम बंद कर दी गई है NPS सिष्टम लागो की गई है और यह NPS सिष्टम बिलकुल ही सभी कर्मियों के लिए समाजिक और सुरक्षा का मात्रम बन चुका है हमें आवशक्ता है कि हमारी वही पुरानी प्रेंसन योजना हम कर्मियों के लिए लागो हो हम साथ वर्स तक अपनी देश के लिए राज के लिए समाज के लिए सिवा दे रहे होते हैं तो आप सकता है कि हमारे वह पुठापा सुटक्षी करने के लिए सरकार के बारा जो है NPS सिष्टम लागो की गई है इसका हम पुठोर जोड करते हैं और इसकी थर्सना करते हैं और मांग करते हैं कि हम सभी राज कर्मियों को जो छारखंड से लेकर अन्य राज्यों में एक कर्मी के रूप में कार्ज कर रहे होते हैं इनके लिए पुरानी पिंसन योजना लागू करे और हमारा पुरहापा सुरक्षित करे समाज को समाजिक सुरक्षा के दाइरे में रखें इसके लिए पहली जन्वरी को हम फुट्सो के रुपे न मनाते हुए पहली जनवरी हमारे लिए काला ध्याय हमारे जीवन के लिए काला दिन के रूप में है हम इसका बिरोध करते हैं और इसके लिए प्रतिकात्मत बिरोध के लिए हम अकल एक जनवरी को अपने बाहों में काली पटी बांद कर यदि हमारा कारजाले खुला है तो कारजाले में और यदि नहीं भी खुला है तो हम अपने जब खरों से बाहर जाएं तो बाहों में काली पटी बांद कर NPS सिस्टम का भी रोज करना है साथ ही साथ सोसल मेडिया के माध्यम से वाट्सेप और खिस्टूप के डीपी पर प्लैक्टे का डीपी लगाना है और यह अगले 24 खंटे के लिए हमारा यह डीपी प्लैक्टे के रूप में होगा और इस तरह से हम सभी NPS कर्मियों की ओर से राज सरकार केंद सरकार कोशंदेश के पुरानी पेंसन योजना लागू करो NPS सिस्टम को बंद करो और यह आमाहन हमारे NMOPS के राष्टिय अध्यक्ट स्रीपिजय कुमार बंधोजी एवं छार्खन प्रांत के अध्यक्ट स्रीपिकरांत कुमार सिंग जी के नेत्रित में ह इसलिए एक बार हम सब NPS कर्मी एक चुठ होकर शामरिक रूप से NPS सिस्टम का विरोद करें और एक जनवरी को काला दीवस के रूप में मनाएं सोसल मीडिया में फिर से मैनिवेदन करना चाहूंगा वाटसिप और और फेस्बुक के डीपी पर प्लेक डेका अपना डीपी लगाएं और 13 जनवरी को महारैली जार्खन प्रांत में सभी NPS कर्मी बंधू वहाँ पर एक चुठ होकर अपनी छमता अपनी ताकत और अपनी एक चुठता को दिखाना है और एक पार मजबुती परदान कर सरकार को बादे कर हमें पुरानी केंसन युजना बहाल करने के ल प्रांट